हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। तो आज हम लोग बहुत ही आसान तरीके से बिल्कुल बाजार जैसा Pav Bhaji घर पे ही बनाएंगे, सिर्फ और सिर्फ कुकर में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो भाजी बनाने के लिए मैं यहाँ पे आलू, गाजर और गोभी को चॉप करके ले ली हूँ और मैं यहाँ पे तीन टमाटर ले ली हूँ। इसका हमें पेस्ट बना लेना है। तो अब हम कुकर चढ़ा देंगे और कुकर गर्म हो जाने के बाद हम इसमें दो चम्मच तेल डाल देंगे और तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल गर्म हो जाने के बाद हम इसमें बटर डाल देंगे दो चम्मच और बटर को भी हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। बटर गर्म हो जाने के बाद हम इसमें प्याज चॉप्ड किया हुआ डाल देंगे और प्याज को हमें गोल्डन होने तक अच्छे तरीके से भून लेना है। तो ये देखिए प्याज हमारा गोल्डन हो चुका है। तो अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और इसे भी हमें अच्छे तरीके से भून लेना है। तो ये देखिए प्याज, लहसुन और अदरक हमारा अच्छे तरीके से भून चुका है। तो अब हम इसमें चॉप किया हुआ शिमला मिर्च डाल देंगे और शिमला मिर्च डाल देने के बाद हम इसमें चॉप किया हुआ हरी मिर्च डाल देंगे और इसे अच्छे तरीके से भून लेंगे। भुन जाने के बाद हम इसमें हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे। हल्दी पाउडर डाल देने के बाद हम इसमें वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें टमाटर का जो पेस्ट हमने बना के रखा था वो हमें ऐड कर देना है और उसके बाद टमाटर को हमें अच्छे से भून लेना है। टमाटर भुन जाने के बाद हमें इसमें गोभी, आलू, गाजर और मटर डाल देंगे। तो भाजी के लिए आप सब्जी अपने हिसाब से डाल सकते हैं। आप चाहे तो बीटरूट को भी चॉप करके डाल सकते हैं, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। और उसके बाद हम सब्जी को अच्छे से पका लेंगे। सब्जी पक जाने के बाद हम इसमें डेढ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। तो आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। और उसके बाद दो चम्मच Pav Bhaji Masala डाल देंगे और उसके बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और नमक डाल देने के बाद हमें इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। उसके बाद हम इसमें पानी डाल देंगे। तो पानी जिस हिसाब से आपका सब्जी हो उस हिसाब से ऐड करें, क्योंकि हमें पानी बाद में भी ऐड करना है और अगर अभी ज़्यादा पानी ऐड कर देंगे तो भाजी हमारा पतला हो जाएगा। और उसके बाद हमें इसे ढक के कम से कम छः सीटी आने तक इसे पका लेना है। उसके बाद हम कुकर से प्रेशर निकलने देंगे और प्रेशर निकल जाने के बाद हमें ढक्कन को खोल लेना है। तो ये देखिए अब हम मैशर ले लेंगे और उसके बाद भाजी को हमें अच्छे तरीके से मैश कर लेना है। तो अगर आपके पास मैशर ना हो तो आप ग्लास से भी इसे अच्छे तरीके से मैश कर सकते हैं। तो ये देखिए भाजी हमारा अच्छे से मैश हो चुका है। तो भाजी अभी हमारा थोड़ा सा गाढ़ा है, तो अब हम गर्म पानी कर लेंगे और गर्म पानी कर लेने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पका लेंगे। उसके बाद हम इसमें दो चम्मच के लगभग बटर डाल देंगे, क्योंकि भाजी में जितना बटर हो उतना ही टेस्ट आता है। उसके बाद हम लास्ट में इसमें चॉप्ड धनिया पत्ती डाल के अच्छे से मिक्स करके फ्लेम को ऑफ कर देंगे। उसके बाद हम तवा चढ़ा देंगे और तवा गर्म हो जाने के बाद हम इसमें बटर डाल देंगे।
और बटर को गर्म होने देंगे। बटर गर्म हो जाने के बाद हम इसमें Pav Bhaji Masala डाल देंगे और उसके बाद चॉप्ड धनिया पत्ती डाल देंगे और उसके बाद हमें पाव ले लेना है और कुछ इस तरीके से पाव को सेक लेना है। तो ये देखिए बाज़ार जैसे बिल्कुल टेस्टी Pav Bhaji हमारे घर पे ही बन के रेडी हो चुकी है सिर्फ और सिर्फ 20 मिनट में और बहुत ही आसान तरीके से बनाया है हमने सिर्फ कुकर में। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करो, कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले। लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.